Hello all, very warm welcome to my channel Maniharivlog। मैं नीतू आज फिर से आ गई हूँ, आप लोगों को chandanichowk घुमा रही हूँ और वीकेंड के लिए बहुत ही अच्छा है। आप बच्चों के साथ जा सकते हैं। ऐसे मैं Sunday को गई थी, बच्चों के साथ ही गई थी घूमने के लिए और ये मुझे बहुत कूल लगा because उतना भीड़ भाड़ कुछ भी नहीं था और रिलैक्स होकर के आप जो चाहें वो shopping भी कर सकते हैं। तो ये नई दिल्ली, सॉरी रेड फोर्ट की तरफ से जब आते हैं तो यहाँ पे हैं और यहाँ आने के बाद में आपको रबड़ी जलेबी कोने पे मिल जाएगा, जलेबी वाला। आप वहाँ, पुरानी दिल्ली का तो बात ही कुछ और है, chandanichowk का खाने पीने की चीज़ों के लिए तो बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे खाने के लिए। जैसे जलेबी वाला भी काफ़ी फेमस है और यहाँ से देख सकते हैं। सो आज chandanichowk में तो कई बार गई हूँ, बट बच्चों के साथ जाने के बाद वो होता है ना कि रिलैक्स होकर के आप देख सकते हैं क्या स्ट्रक्चर है, क्या आर्किटेक्ट है। सो थोड़ा बहुत हल्के फुल्के shopping भी कर सकते हैं लाइक यहाँ पे। सो इस शॉप में देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे जो घास है या लटकन है, जो भी है, सजावटी चीज़ें जो भी है, होम डेकोर के लिए है। तो ये सारे ढाई सौ जो आप बर्ड नेस्ट जो देख रहे हैं वो ढाई सौ रुपये के हैं, टू हंड्रेड के भी हैं। लाइक ये वाला जो है ये बहुत कूल लगा, बहुत ही अच्छा। और ये थ्री फिफ्टी का था। इसमें टू पेयर्स मिल जाएंगे आपको अंदर, चिड़िया जो भी है। सो, इस तरह से आपको आर्टिफिशियल फ्लावर्स भी मिलेंगे जो हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ का स्टिक दे रहे थे। तो एज यूजुअल काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। Fifty rupees, eighty rupees, seventy rupees कुछ इस तरह से था। और हमेशा ये खुला रहता है, वीकडे में भी खुला रहता है। इसके बाद आते हैं आगे तो यहाँ पे आपको सिक्सटी, सेवेंटी, एटी रुपीज़ के ऐसे मिल जाएंगे आपको। निकर्स वगैरह जो भी होते हैं। अम्ब्रेलाज का भी सीज़न है लाइक बारिश का, तो ये भी ले ले सकते हैं नाइन्टी रुपीज़ में, हंड्रेड रुपीज़ में आ, ऐसे आपको मिल जाएगा। काफ़ी जो भी है यहाँ पे, मतलब पर्स वगैरह भी है जो हैंगिंग है या स्लिंग बैग है, तो ये नाइन्टी रुपीज़ का था। और ये जो ऊपर स्लिंग बैग, सॉरी पर्स जो लगे हुए हैं ये ढाई सौ रुपये का है, मोस्टली यहाँ पे ढाई सौ का ही था। आ, ये देखें आपको लोअर्स जो हैं वो डेढ़ सौ रुपये का मिल जाएगा, डेढ़ सौ का तीन भी मिल रहा था। सो विश्वास करें, काफ़ी अच्छा Sunday को आप हल्के shopping होता है ना कि पॉकेट फ्रेंडली बिल्कुल shopping कर सकते हैं। सो ये बैंगल्स का डब्बा है वो फिफ्टी रुपीज़ का है डब्बा। सो ये जब वीकडे में आते हैं तो हमें आ, आ, मतलब सदर बाज़ार में भी नहीं मिलता है ऐसे। सो काफ़ी अच्छा है, आप सदर बाज़ार भी जा सकते हैं वीकेंड Sunday वगैरह को। आ, तो अब ये लहंगे कुछ खुले हुए और लहंगा के लिए बहुत अच्छा है chandanichowk में इतने सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे।
और ये सारे जो भी हैं ये गुरुद्वारे से जस्ट बगल में ही है। और जो अभी लहंगा का देखा था, और ये इनके यहाँ का भी लहंगा, इनके यहाँ का भी थ्री थाउजेंड से स्टार्ट हो जाता है लहंगे का। आ, ये देखें यहाँ पे भी ये बैंगल्स हैं जो फिफ्टी सेवेंटी रुपीज़ का है। और अब हम लोग रबड़ी जलेबी का <laughs> ले रहे हैं। सो ये काफ़ी कूल लगा, काफ़ी अच्छा टेस्ट जो है वो बहुत अलग था। और जस्ट इनके बगल में ही ये लहंगे का शॉप है, जो इनका लहंगा जो है इनके यहाँ का भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लाइक ढाई हज़ार तीन हज़ार से स्टार्टिंग है इनका रेंज। सो ये देखें, इतना टाइम हमने नहीं लगाया कि एक एक लहंगे को पीस करके देखें, बस ओवरऑल लुक जो होता है वो हमने देखा और वही लिया कि ये देख सकते हैं नेट का भी है और जॉर्जेट का भी है लहंगा, भी वेलवेट सनील जो भी है वो अलग अलग चल रहा है। लोग आपको सनील का है वो उसको वेलवेट बना के दे देंगे, माइक्रो वेलवेट है तो होता है ना कि जैसे जितना शक्कर डालो उसके अकॉर्डिंग ही होगा। अब ये लहंगा का जो शॉप है थोड़ा सा आगे जाने के बाद, तो इनके यहाँ का लहंगा बेस्ट लगा, बहुत ही अच्छा। ये ट्वेल्व थाउजेंड का लहंगा था, हैंडवर्क था सारा और बहुत अच्छा लगा इनके यहाँ का। ये चश्मे भी हैं, ज्वेलरीज मिल जाएंगे। आ, सो देखेंगे कि ये काफ़ी ट्रेंडी ज्वेलरीज मिलेंगे, लाइक इस तरह से ले सकते हैं। आ, वो है ना कि आज सो बहुत ही अच्छा सा मतलब Sunday का जो है ना funday आप कर सकते हैं ईज़िली जा कर के। अगर कहीं नहीं जा रहे हैं तो चलो घूम करके आते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको लाइक मेट्रो का जो टिकट है वो भी हाफ लगेगा। अगर फोर्टी रुपीज़ लग रहा है तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू रुपीज़ लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। तो और क्या चाहिए, काफ़ी अच्छी shopping भी हो जाएगी, घूमना। अब हम किनारी बाज़ार आ गए, पराठे वाली गली से अंदर जाते हैं। तो ये पराठे वाली गली से जैसे ही अंदर जाएंगे अब मेन रोड की तरफ से chandanichowk, तो ये जो है आ, हमेशा ये भैया यहाँ पे रहते हैं ब्लाउज और इनके यहाँ दुपट्टे जो ब्राइडल दुपट्टे जो भी होते हैं या लहंगे के दुपट्टे, तो ये सारे जो ब्लाउज इनके पास है ढाई सौ रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं। और ये बेल्ट है जो लहंगे का बेल्ट या फिर साड़ी के ऊपर भी अभी ट्रेंड में है, और हंड्रेड रुपीज़ नाइन्टी रुपीज़ में अगर चार पाँच लेते हैं तो। और ये जो है ब्लाउज सीक्वेंस का है, बहुत अच्छा क्वालिटी इनकी बहुत अच्छी है। और ये सेवन फिफ्टी का है। और मुझे लगता है कि ये सारे मार्केट से आपको सबसे बेस्ट आपको यहाँ पे ब्लाउज मिलेंगे। सो ये हमेशा और बहुत ही कूल है, ये बहुत रिलैक्स रहते हैं हमेशा। आ, सबसे बड़ी बात है कि इतनी मेहनत करते हैं। आ, इसके बाद इनके पास दुपट्टे की भी काफ़ी अच्छी भरमार है, बहुत सारे वैरायटीज़ आपको मिल जाएगी, आ, वो भी दो सौ ढाई सौ रुपये से। सो नेट के दुपट्टे ही मिलेंगे मोस्टली, बट बहुत अच्छे मिलेंगे इनके पास दुपट्टे।
जो शॉप में जा कर के हम सेवन एट हंड्रेड में मिलेंगे, वो यहाँ पे अलग मिल जाएगा। सो अब हम आ गए हैं पराठे वाली गली में और पराठा ना खाएँ <laughs> तो ये हो नहीं सकता है तो पराठा तो बनता है। सो हमने पराठे भी खाए और सेवेंटी रुपीज़ के हमने मिंट पराठा लिया था और एक मिक्स पराठा लिया था, टोमेटो पराठा लिया था तो वो पराठा कम पूड़ी कह सकते हैं, पराठा तो कम ही है ये। बट काफ़ी हैवी होता है। हाँ अब हम किनारी बाज़ार में है ये और ये किनारी बाज़ार का आज मैं स्ट्रक्चर देख रही हूँ कि कुछ इस तरह का है, क्योंकि अक्सर जब मैं जाती हूँ तो वहाँ भीड़ होती है इतना ज़्यादा और उसके बाद हम हवेली धर्मपुरा घूमने गए थे। आप नेट पे सर्च करेंगे तो ये देख रहे हैं कि जो पहले का जो स्ट्रक्चर था वो था और अभी इसको रेस्टोरेंट में बना दिया गया है। तो अगर जब भी मूड बन रहा है तो आप धर्मपुरा ज़रूर जाएँ, नेट पर सर्च कर सकते हैं और पहले से रिज़र्व कर सकते हैं। सो, जब हम गए थे ये हवेली धर्मपुरा में तो अनलकीली मुझे जगह नहीं मिली बिकॉज़ ये फुल था और रजिस्ट्रेशन पहले से यानी रिजर्वेशन पहले से होता है तो मुझे यहाँ पे स्पेस तो नहीं मिली बट हाँ यहीं से हम लोग घूम के आ सक आ गए। और यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें होती है डिनर के लिए प्लान कर रहे हैं तो जा सकते हैं आप काइटिंग वगैरह के लिए होता है तो वो टाइम टू टाइम अलग है वो गूगल पे सर्च करके आप अच्छे से जा सकते हैं। और ये हमारा जो पहले का स्ट्रक्चर था उसको डेकोरेट किया गया है।